बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है। लोकसभा चुनाव में उम्मीदवारों के चयन और सीटों के बंटवारे को लेकर दिल्ली में आज BJP कोर कमेटी की बैठक बुलाई गई है। राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा की अध्यक्षता में गुरुवार की शाम होने वाली बैठक में बिहार की लोकसभा सीटों को लेकर मंथन होगी। इसके साथ ही साथ बिहार विधान परिषद की खाली हो रही सीटों पर उम्मीदवारों के चयन पर भी चर्चा होगी। इस बारी बैठक में शामिल होने के लिए बिहार के दोनों डिप्टी CM Samrat चौधरी और Vijay Sinha Delhi के लिए रवाना हो गए हैं। दरअसल लोकसभा चुनाव जैसे जैसे नज़दीक आ रही है, सियासी गतिविधियां तेज होती जा रही है। भारत निर्वाचन आयोग किसी भी वक्त चुनाव की तारीखों का ऐलान कर देगी। ऐसे में इंडी गठबंधन और एनडीए जल्द से जल्द सीट शेयरिंग का मामला सुलझाने में जुट गई है। BJP ने पिछले दिनों 1955 प्रत्याशियों की पहली लिस्ट जारी किया था। हालांकि इस लिस्ट में बिहार शामिल नहीं था। अब बिहार में सीट बंटवारे और उम्मीदवारों के चयन को लेकर मंथन शुरू हो गई है। दिल्ली में गुरुवार को BJP कोर कमेटी की बैठक बुलाई गई है, जिसमें केंद्रीय मंत्री अमित शाह, BJP अध्यक्ष जेपी नड्डा के अलावा बिहार के प्रभारी विनोद तावड़े, बिहार BJP के अध्यक्ष सम्राट चौधरी और विजय सिन्हा मौजूद रहेंगे। माना जा रहा है कि आज शाम होने वाली इस अहम बैठक में पार्टी बिहार के उम्मीदवारों पर मंथन के साथ ही बिहार विधान परिषद में BJP कोर कमेटी की खाली सीटों पर उम्मीदवार तय करेगी। सूत्रों के मुताबिक बताया जा रहा है कि हर लोकसभा सीट के लिए तीन तीन उम्मीदवारों का चयन किया गया। आज शाम होने वाली कोर ग्रुप की बैठक में तमाम नामों पर विचार करने के बाद फाइनल लिस्ट केंद्रीय नेतृत्व को भेज दिया जाएगा। आगामी 8 मार्च को दिल्ली में होने वाली चुनाव समिति की बैठक में उम्मीदवारों के नाम पर फाइनल मुहर लग जाएगी। दिल्ली रवाना होने से पहले सम्राट चौधरी ने कहा कि पार्टी के संगठन की बैठक है, जिसमें संगठन के लोग बैठेंगे। डिप्टी सीएम विजय सिन्हा ने कहा, कोई दिक्कत नहीं है, जल्द ही सब फैसला हो जाएगा। Bureau report, Patna.